हेलो स्टूडेंट्स, आज हम practice set 31 का question no 2 देखते हैं। A shopkeeper bought a bicycle for rupees 3000 and sold the same for 3400 rupees. How much was his profit? यहाँ पे शॉपकीपर ने एक बाइसिकल ली है 3000 रुपीज में और उसको सोल्ड किया है 3400 रुपीज में, तो उसको कितना profit मिला वो हमें फाइंड आउट करना है। तो इस प्रकार से फर्स्टली राइट डाउन कर लेते हैं। यहाँ पे जो शॉपकीपर ने बाइसिकल, अ, खरीदी थी, shopkeeper bought a bicycle for 3000, यानी उसकी कॉस्ट प्राइस क्या बन गई 3000 रुपीज। उसको सोल्ड किया उसने 3400 रुपीज में, इस-, यानी उसकी सेलिंग प्राइस बन गई, सेलिंग प्राइस बन गई 3400 रुपीज। तो हमें क्या फाइंड आउट करना है, profit. Profit equal to selling price minus cost price. Selling price है उसकी 3400 माइनस कॉस्ट प्राइस क्या है 3000, दोनों की सब्ट्रैक्शन की तो हमें आंसर मिल गया 400 रुपीज, यानी profit कितना मिल गया, profit equal to 400 rupees. Therefore write down करेंगे his profit was 400 rupees. Second question देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन में क्या दिया है, Sunandabai bought milk for rupees 475, she converted it into yogurt and sold it for 700. How much profit did she make? यहाँ पे सुनंदाबाई ने मिल्क, अ, मिल्क जो था वो बॉट किया था 475 रुपीज में और उसने क्या बनाया, उसका योगर्ट बनाया यानी दही बनाया उसका। उसको कितने रुपीज में सोल्ड किया था, उसमें 700 रुपीज में उसको सोल्ड किया था। तो हमें profit निकालना है, यानी 475 यानी बॉट किया था यानी 475 बन गई उसकी कॉस्ट प्राइस और उसको सोल्ड किया था यानी 700 बन गई उसकी सेलिंग प्राइस। तो हमें फाइंड आउट करना है profit. इस प्रकार से राइट डाउन करेंगे, cost price of the milk equal to 475 rupees, selling price of it equal to 700 rupees, क्योंकि उसने योगर्ट बना के उसको 700 रुपीज में बेचा था। तो हमें profit में हो गया, तो profit कितना हो गया, तो selling price minus cost price. Selling price क्या है 700 रुपीज माइनस कॉस्ट प्राइस है 475, दोनों की सब्ट्रैक्शन करते हैं, 10 माइनस 5 5, 9 माइनस 7 2, यहाँ पे 6 बचा था, 6 माइनस 4 के तो 2, यानी 225 रुपीज का क्या बन गया profit. इसलिए यहाँ पे राइट डाउन करेंगे she makes a profit of 225 rupees, यानी 225 रुपीज का उसको profit.
एग्जांपल देखते हैं। The Jija Mata woman saving group bought raw material worth 15,000 rupees for making chaklis. They sold the chaklis for rupees 22,050 rupees. How much profit did the WSG make? यानी जो वुमन सेविंग ग्रुप था उसको कितना profit हुआ वो हमें फाइंड आउट करना है। उस, ये जो ग्रुप था इन्होंने क्या किया था, 15,000 रुपीज का रॉ मटेरियल लाया था और उसकी चकली बनाई वो ग्रुप ने, और कितने रुपीज में सोल्ड किया, 22,050 रुपीज में उसको सोल्ड किया। तो ये जो डब्ल्यू एस जी ग्रुप है उसको कितना profit हुआ वो हमें फाइंड आउट करना है। सॉल्व करते हैं इसको। देखो यहाँ पे
जो रॉ मटेरियल लाया था यानी उसकी कॉस्ट प्राइस क्या बन गई, 15,000 रुपीज। चकली बना के उसको सेल किया यानी सेलिंग प्राइस क्या बन गई, 22,050 रुपीज। हमें क्या फाइंड आउट करना है, profit. Profit equal to selling price minus cost price. तो कितने रुपीज में सेल किया था, 22,050 रुपीज में सेल किया था और कॉस्ट प्राइस कितनी थी, फिफ्टी थाउ-, 15,000 थी। तो दोनों की सब्ट्रैक्शन करेंगे, 0 माइनस 0 0, 5 माइनस 0 5, 0 माइनस 0 0, 2 माइनस 5 यानी 12 माइनस 5 किया तो 7, यानी 7,015 रुपीज, 50 रुपीज क्या हो गया उसको profit. Therefore woman saving group make a profit of rupees 7,050 rupees. इस प्रकार से 4 नंबर का क्वेश्चन नंबर का एग्जांपल देखते हैं।
सॉल्व हो गया।
Pramod bought 100 bunches of methi greens for rupees 400. In a sudden downpour, 30 of the bunches on his hand cart got spoiled. He sold the rest at the rate of 5 each. Did he make a profit or loss? How much? यानी प्र-, प्रमोद ने क्या किए थे, 100 बंचेस ऑफ मेथी ग्रीन्स लाए थे 400 रुपीज को, लेकिन डाउनपोर में क्या हो गया, 30 बंचेस ऑफ मेथी जो थे उसके बंचेस में, अ, बंचेस जो थे वो स्पॉइल्ड हो गए। तो अभी उसने क्या किया, जो रिमेनिंग मेथी के बंचेस है उसको 5 रुपीज का 1 बंच इस प्रकार से उसको बेच दिए। तो उसको profit हुआ या लॉस हुआ वो हमें फाइंड आउट करना है। देखो 100 बंचेस मेथी लाई थी कितने रुपीज में, 400 रुपीज में, यानी कॉस्ट प्राइस बन गई 400 रुपीज। तो इस प्रकार से राइट डाउन करेंगे, 100 bunches of methi equal to 400 rupees, therefore cost price equal to 400 rupees. लेकिन क्या हो गए थे उसको, 30 जो बंचेस थे वो स्पॉइल्ड हो गए थे। तो कितने बंचेस मेथी के बच गए, यानी remaining methi equal to 100 bunches थे टोटल, 100 बंचेस में से 30 स्पॉइल्ड हो गए, खराब हो गए उसके 30 बंचेस, इसलिए कितने बंचेस बच गए, 70 बंचेस उसके मेथी के बच गए। लेकिन उसने क्या किए, 5 रुपए की 1 बंच इस प्रकार से जो 70 बंचेस थे उसको बेच डाला, इसलिए सेलिंग प्राइस बन जाए कितनी बन जाएगी, यानी उसके पास थे 70 बंचेस, उसको फाइव रुपीज, फाइव रुपये रुपीज का एक बंच इस प्रकार से उसने बेच दिया, यानी 70 मल्टीप्लाई बाय 5 करेंगे तो कितने बन जाएंगे, 350 रुपीज। यानी जो 70 बंचेस थे मेथी के उसकी सेलिंग प्राइस क्या बन गई, 350 रुपीज। कॉस्ट प्राइस दी हुई है 400 और सेलिंग प्राइस है 350 रुपीज। तो कॉस्ट प्राइस ज्यादा है और सेलिंग प्राइस कम है, इसलिए उसको लॉस हो गया। तो लॉस किस प्रकार से राइट डाउन करते हैं, loss equal to cost price minus selling price equal to cost price क्या है उसकी 400 माइनस सेलिंग प्राइस क्या है 350। तो सब्ट्रैक्शन की तो 50 रुपीज क्या हो गया उसको लॉस हो गया। Therefore loss equal to 50 rupees. पूछा था हमें कि लॉस हुआ है या profit, तो उसको लॉस हुआ है और कितने रुपीज का लॉस हुआ है, तो 50 रुपीज का उसको लॉस हुआ है। 6 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। Sharad bought 1 quintal of onions for rupees 2000. Later he sold them all at the rate of rupees 18 per KG.
Did he make a profit or incur a loss? How much was it? यानी शरद ने क्या किए थे, 1 क्विंटल यानी 100 केजी के ओनियन लाए थे 2000 रुपीज में। उसने क्या किया, बाद में उसको 18 रुपीज पर केजी से उसको बेच दिए, तो उसको profit हुआ या लॉस हुआ वो हमें फाइंड आउट करना है। चलिए सॉल्व करते हैं। देखो यहाँ पे शरद ने जो 1 क्विंटल ओनियन लाए थे 2000 रुपीज में, इसलिए उसकी कॉस्ट प्राइस क्या बन गई, 2000 रुपीज। 1 क्विंटल ओनियन थे, 1 क्विंटल यानी क्या, 100 केजी, तो उसने क्या किया, sold at the rate of 18 rupees पर केजी, यानी पर केजी को 18 रुपीज इस प्रकार से उसको बेच दिए, इसलिए उसकी सेलिंग प्राइस क्या बन गई, 18 मल्टीप्लाई बाय 100 यानी eighteen one thousand eight hundred rupees, ये इसकी सेलिंग प्राइस बन गई। तो यहाँ पे कॉस्ट प्राइस ज्यादा है और सेलिंग प्राइस क्या है, कम है, यानी उसको क्या हो गया, लॉस हो गया। लॉस इक्वल टू क्या निकालते हैं, लॉस का formula cost price minus selling price. तो कॉस्ट प्राइस क्या है, 2000 माइनस 1800 रुपीज है उसकी सेलिंग प्राइस। दोनों की सब्ट्रैक्शन की तो आंसर मिल जाएगा हमें 200 रुपीज, यानी उसको कितना लॉस हो गया, लॉस हो गया उसको 200 रुपीज का। यानी यहाँ पे पूछा है did he make a profit और लॉस, तो ही मेक अ लॉस, और how much it was it, it was 200 rupees. इस प्रकार से 6 नंबर का क्वेश्चन सॉल्व हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 7 नंबर का। यहाँ पे दिया गया है Kantabai bought 25 saris for a wholesale merchant for rupees 10,000 and sold them all at the 460 each. How much profit did Kantabai get in this transaction? यानी कांताबाई ने 25 साड़ीज लाई थी 10,000 रुपीज, यानी 10,000 क्या बन गई उसकी कॉस्ट प्राइस। उसने सोल्ड किए वो साड़ीज को 460 की एक साड़ी इस प्रकार से। तो हमें पहले उसकी सेलिंग प्राइस फाइंड आउट करनी होगी और उसके बाद profit हुआ या लॉस वो हम फाइंड आउट करेंगे। इस प्रकार से सॉल्व करेंगे 7 नंबर का एग्जांपल। यहाँ पे कॉस्ट प्राइस यानी 25 साड़ीज ली थी 10,000 रुपीज में, इसलिए उसकी कॉस्ट प्राइस बन गई 10,000 रुपीज। उसने क्या किया था, कांताबाई ने एक जो साड़ी थी वो उसको 460 रुपीज ईच, यानी sold the saris at the rate of 460 rupees each, यानी वन साड़ी को उसने 460 रुपीज की वन इस प्रकार से बेच दी थी। तो उसकी सेलिंग प्राइस फाइंड आउट करेंगे। सेलिंग प्राइस कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, 460 रुपीज की वन साड़ी इस प्रकार से 25 साड़ीज थी, इसलिए 460 मल्टीप्लाई बाय 25 के दोनों का मल्टीप्लीकेशन करेंगे। तो मल्टीप्लीकेशन करने के बाद यहाँ पे आंसर क्या मिल जाएगा हमें, one thousand eleven thousand five hundred rupees इस प्रकार से हमें आंसर मिल गया। तो अभी यहाँ पे रुपीज ये मिल गई इसकी सेलिंग प्राइस। तो यहाँ पे कॉस्ट प्राइस दी हुई है और सेलिंग प्राइस दी हुई है, तो सेलिंग प्राइस यहाँ पे ज्यादा है, यानी 11,500 रुपीज उसकी सेलिंग प्राइस है और कॉस्ट प्राइस 10,000 है। देयरफॉर उसको profit हो गया क्योंकि सेलिंग प्राइस ज्यादा है, इसलिए profit equal to selling price
minus cost price. Selling price write down करेंगे 11,500 minus cost price write down करेंगे 10,000। तो यहाँ पे मिल गया आंसर 15,000 रुपीज। क्या बन गया उसका? profit बन गया। Therefore profit equal to 15,000 rupees. इस प्रकार से आज हमने practice set 31 के question no 2 से लेके question no 7 तक सॉल्व किए। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो please like, share and subscribe. Thanks for watching this video.